होलो फ्रेंट्स वेलकम टूर चैनल मैथेमेटिक ट्रीक्स टूड़े वीडियो इस गोना भी अबाउट क्वाद्रेटिक एक्वेशन से स्टार्ट करते हैं कि हम क्वाद्रेटिक एक्वेशन को हम कैसे सॉल्व करेंगे क्वेशन हमारी किस टाइप की होती है हम जन्रेल एक्वेशन लेकर चलते हैं जन्रेल एक्वेशन ही इस एक्सक्रेयर प्लस बी एक्स प्लस एक्वेशन टू जीरो इस टाइप की हमें हमारी जन्रेल एक्वेशन होती है जिसके अंदर हमारा ए बी और सी यह हमें कोश्चन में given होता है that means यह के हमारे known numbers and a not equals to 0 होगा ए क्या होगा हमारा not equals to 0 अगर हमारा a0 के equal हो जाता है तो वो equation हमारी quadratic equation नहीं होगी तो हमारे equation जोगी linear equation होगी इसलिए हमारे पास यहां condition रहते हैं कि a not equals to 0 रहना चाहिए and x क्या है हमारा हमें find out करना होता है अब हमने एक equation लिए है x square minus 2x minus 4 equals to 0 यहाँ पर जो हमारा a है वो किसके equal होगा coefficient of x square x square का coefficient जो x यह हमारा क्या है x square इसका coefficient क्या है यह 1 यह क्या है हमारा a इसको हम क्या बोलेंगे a that means a क्या हमारा 1 के equal b किसके equal है coefficient of x raise to the power 1 b क्या है हमारा coefficient of x raise to the power 1 x raise to the power 1 का coefficient क्या हमारे पास minus 2 क्या है हमारे पास minus 2 और c किसके equal होगा हमारा coefficient of x raise to the power 0 किसके equal है minus 4 that means यह क्या हमारा minus 4 x raise to the power 0 क्यों होता है हमारे पास 1 अब देखो यहां पर equation को आप check करो x square minus 2 x raise to the power 1 minus 4 x raise to the power 0 something raise to the power 0 क्यों होता है हमारे पास 1 इसलिए हम उसको equation में लिखते हैं नहीं x raise to the power 0 क्योंकि सबको पता होता है कि x raise to the power 0 क्यों होता है 1 इसलिए हम यहीं लिखते हैं x square minus 2x minus 4 equals to 0 अब मैंने आप mention कि यह कर दिया आपके लिए any number raise to power 0 is 1 x square minus 2x minus 4 इसको हम क्या बोलते हैं expression क्या बोलेंगे expression मैंने आप एक equation ले लिए x square minus 2x minus 4 equals to 0 इस equation को हम क्या करेंगे solve करेंगे बहुत easy way से ठीक है इतनी बात अब हमारे पास equation x square minus 2x minus 4 equals to 0 इस quadratic equation को हम कैसे solve करेंगे वही हम discuss करेंगे आज तो हम लिखते हैं d equals to b square minus 4 a c d equals to b square minus 4 a c अब मैंने आपको पहले ही बता दिया x square का coefficient क्या है यहां पर a a क्या होगा हमारा हमेशा x square का coefficient को हम a बोलेंगे a क्या हमारा यहां a है हमारा यहां 1 x का coefficient क्या है minus 2 minus 2 और c क्या हमारा minus 4 अब हम स्टार्ट करते हैं d क्या हमारा discriminant discriminant का formula क्यों होता है discriminant किसके एकवल होता है हमारा b square minus 4 ac अब d equals to b b की value क्या है हमारे पास minus 2 यहां पर पुट कर देंगे minus 2 का square minus 4 a की value को put करेंगे 1 c की value को put करेंगे minus 4 अब इसको solve करेंगे टू टू जा माइनस टू के माइनस टू को whole square को open करके क्या आएगा हमारा 4 minus minus plus 4 for the 16 16 plus 4 20 अब जो discriminant आया हमारा d यह होगा हमारा 20 अब x is equals to minus b plus minus under root d upon 2a x किसके एकवल है? minus b की value के हमार पस minus 2 plus minus under root d 20 upon 2a की value के हमार पस 1 x is equals to minus minus plus upon 2 ठीक है इतनी बात अब हम इसे कैसे solve करेंगे? under root 20 को solve करना मैं आपको बता देती है under root 20 को हम कैसे solve करते हैं अब से में लेके solve करेंगे 2 बंजा 2 255 जा 10 5 बंजा 5 अब देखो under root 20 को हम कैसे लिखेंगे यहाँ पे इसके pair बन गए है इसको हम एक बार लिखेंगे यहाँ पे हमारा single pair है इसको under root के अंदर लिखेंगे under root 20 को हम कैसे लिख सकते हैं? 2 under root 5 भी लिख सकते हैं तो अब हमने यहाँ पे value पूट करनी है 2 under root 5 upon 2 अब जो यह 2 है यह दोनों के upon में है अलग-अलग कर देंगे plus minus 2 under root 5 2 2 से 2 कैंसल, 2 से 2 कैंसल 1 plus minus under root 5 ठीक है इतनी बात अब यहाँ पर हमारी value के आई है plus minus that means एक value के हमारी यहाँ पे x1 और एक value के हमारी यहाँ पे x2 I hope you liked the video don't forget to like, share and subscribe to my channel and press the bell icon thanks for the watching